नमस्कार, आप देख रहे हैं Siyasat ka Khel. जौनपुर मल्हनी उपचुनाव के लिए समाजवादी पार्टी ने नए कार्यालय का उद्घाटन किया। मल्हनी उपचुनाव को देखते हुए समाजवादी पार्टी के लोकप्रिय युवा नेता लकी यादव के नेतृत्व में मल्हनी के लखौवां बाजार में नए कार्यालय में पूजन करके उद्घाटन किया गया। इस कार्यक्रम में मुख्य अतिथि के रूप में समाजवादी पार्टी के वरिष्ठ नेता, पूर्व मंत्री एवं शाहगंज से सपा के विधायक शैलेन्द्र यादव ललई उपस्थित रहे। आपको बताते चले कि यूपी के दिग्गज नेता, पूर्व मंत्री व मल्हनी के विधायक रहे पारसनाथ यादव के निधन के बाद अब यह मल्हनी सीट खाली हो गई है और इस सीट पर जल्द ही उपचुनाव होने वाला है। इस उपचुनाव में स्वर्गीय पारसनाथ यादव के बड़े पुत्र लकी यादव सपा के प्रत्याशी होंगे। अपने पिता की विरासत को बचाने के लिए लकी यादव ने पूरा ताकत झोंक दिया है। आपको बता दें कि इसी के चलते सपा के लोकप्रिय युवा नेता लकी यादव ने मल्हनी विधानसभा के लखौवां बाजार में नए कार्यालय का उद्घाटन किया और इस कार्यक्रम में समाजवादी पार्टी के कई नेता और कई कार्यकर्ता उपस्थित हुए। आपको बता दें कि इस उपचुनाव कार्यालय के उद्घाटन के अवसर पर पूर्व मंत्री शैलेन्द्र यादव ललई के अलावा पूर्व मंत्री जगदीश नारायण, पूर्व मंत्री एवं वर्तमान सपा विधायक जगदीश सोनकर, समाजवादी पार्टी के जिला अध्यक्ष लाल बहादुर यादव, सपा जिला पंचायत अध्यक्ष राज बहादुर यादव सहित सपा के कई नेता और कई कार्यकर्ता उपस्थित रहे। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल बटन जरूर दबाएं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।